Hi friends myself doctor Shashi Boricha आपका मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको एक होम्योपैथिक मेडिसिन एक्सप्लेन करूँगी जिसका नाम है मर्क सोल। मैं आपको बताऊँगी कि इसका स्फेयर ऑफ एक्शन क्या है और क्लिनिकली कौन कौन सी बीमारियों में आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मर्कसोल एक तरीके का डीप पॉलीक्रेस्ट रेमेडी है। पॉलीक्रेस्ट रेमेडी का मतलब है कि ये बॉडी के कई सारे ऑर्गन्स में इफ़ेक्टिवली वर्क करती है। बहुत सारी बीमारियों में आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। मर्कसोल ज़्यादातर उन लोगों को सूट करती है जिन्हें फ्रीक्वेंट गले में इन्फेक्शन होता है, फ्रीक्वेंट थ्रॉट इन्फेक्शन की कंप्लेन हो, या फिर ये उन लोगों को ज़्यादा सूट करती है जिन्हें स्किन से रिलेटेड कोई बीमारी रहती हो। इसके अलावा अगर किसी पर्सन को बार बार यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन होता हो तो ऐसे लोग भी इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। मर्कसोल बॉडी के काफ़ी सारे ऑर्गन्स पे इफ़ेक्टिवली वर्क करती है, लेकिन ज़्यादातर ऐसा देखा जाता है कि ये अल्सर्स जहाँ पे होते हैं बॉडी में उसको हील करने के लिए इस मेडिसिन को यूज़ किया जाता है। अल्सर बॉडी में कहीं पे भी हो सकता है, जैसे कि अगर किसी पर्सन को माउथ अल्सर है या फिर अगर किसी पर्सन को पेट में अल्सर हुआ है, पेप्टिक अल्सर कहते हैं जिसे। इसके अलावा अगर किसी पर्सन को इंटेस्टाइन में अल्सर है, गले में, थ्रॉट में या फिर स्किन में कहीं पे भी अगर पर्सन को अल्सर फॉर्म होता है तो वहाँ पे मर्कसोल मेडिसिन का यूज़ किया जाता है। अगर किसी पर्सन को ओरल अल्सर हुआ है, वो कुछ भी खा रहे हैं, उन्हें दर्द हो रहा है या फिर उन्हें बर्निंग फील होती है, चीक में अगर अल्सर होता है तो ऐसे लोग इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा ऐसा देखा जाता है कि अगर किसी पर्सन के माउथ से ऑफेंसिव स्मेल आती है तो ऐसे लोग भी इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। मर्कसोल मेडिसिन को एक्सेसिव सलाइवेशन के लिए भी यूज़ किया जाता है। अगर आपके माउथ में बहुत ज़्यादा सलाइवा प्रोड्यूस होता है और जब आप सोते हैं तो आपके माउथ से सलाइवा निकलता है तो, तो ऐसे लोग इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। मर्कसोल मेडिसिन को ओरल थ्रश जैसी कंप्लेंट के लिए भी यूज़ किया जाता है। अगर आपको माउथ में फंगल इन्फेक्शन हो चुका है, फंगल ग्रोथ आपको टंग पे हो रही है जिसके वजह से आपके माउथ से ऑफेंसिव स्मेल आती है तो आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। ओरल थ्रश में ऐसा देखा जाता है कि माउथ में रेडनेस होने लग जाती है, इन्फ्लामेशन होने लग जाती है, टंग के ऊपर एक वाइट कलर की कोटिंग होने लग जाती है और बहुत ज़्यादा ऑफेंसिव ब्रेथ होने लग जाती है। मर्कसोल मेडिसिन को आप स्टोमेटाइटिस जैसी कंप्लेंट के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको माउथ में कहीं पे भी अल्सर हो रहा है, माउथ में स्वेलिंग हो रही है, रेडनेस हो रहा है, माउथ के अंदर इन्फेक्शन हो रही है तो, तो ऐसी कंप्लेंट्स में आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं।
Merc Sol मेडिसिन गम्स में अगर किसी भी तरीके का इन्फेक्शन हुआ है, चाहे अगर किसी पर्सन को बैक्टीरियल इन्फेक्शन हुआ हो या फिर फंगल ग्रोथ हो रही हो, ऐसी कंप्लेंट्स में आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको गम्स में स्वेलिंग हो चुकी है या फिर गम्स से ब्लीडिंग हो रही है तो ऐसे लोग इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। Merc Sol मेडिसिन को रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर्स के लिए भी यूज़ किया जाता है। अगर आपको बहुत ज़्यादा कफिंग रहती है या फिर आपके एयरवेज में बार बार इन्फेक्शन होता है, थ्रॉट इन्फेक्शन होता है, तो आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको टॉन्सिलाइटिस की कंप्लेन है, आपके टॉन्सिल्स में इन्फ्लामेशन हो जाता है या फिर इन्फेक्शन हुआ है, तो आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। Merc Sol मेडिसिन को पेप्टिक अल्सर जैसी कंप्लेन के लिए भी यूज़ की जाती है। अगर किसी पर्सन को पेट में या फिर इंटेस्टाइन में अल्सर हो चुका है, खाना खाने के बाद बहुत ज़्यादा जलन होती है, पेट में बर्निंग सेंसेशन होता है, कई बार पर्सन को वॉमिटिंग की कंप्लेन होने लग जाती है, तो ऐसी कंडीशन में आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। Merc Sol मेडिसिन को इन्फ्लामेशन के लिए यूज़ किया जाता है, स्पेशली अगर किसी मेल को इन्फ्लामेशन हो रही है टेस्टिस में, तो ऐसे मेल इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। ज़्यादातर ऐसा देखा जाता है कि टेस्टिकल्स में इन्फ्लामेशन होने का रीज़न है कोई सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन। अगर किसी मेल को गोनोरिया की कंप्लेन है, उसके बाद उन्हें टेस्टिस में इन्फेक्शन या फिर इन्फ्लामेशन हो रही है, तो ऐसे मेल्स इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। Merc Sol मेडिसिन को यूटीआई जैसी कंप्लेंट्स के लिए भी यूज़ किया जाता है। अगर किसी पर्सन को फ्रीक्वेंटली बार बार यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन होता है, तो ऐसे लोग इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। यूटीआई में ऐसा देखा जाता है कि पर्सन को फ्रीक्वेंसी बढ़ जाती है यूरिनेशन की, उन्हें बार बार अर्ज होता है यूरिनेशन का। इसके अलावा इनके यूरिन में ब्लड भी आ सकता है, इन्हें यूरेथ्रा से ऑफेंसिव डिस्चार्ज हो सकता है, तो ऐसी कंप्लेंट्स के लिए आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। Merc Sol मेडिसिन को आप हर्पेटिक इरप्शंस के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। अगर किसी पर्सन को हर्पिस इन्फेक्शन हुआ है, उसके बाद उन्हें स्किन में इरप्शंस हो रहे हैं, पिंपल लाइक स्ट्रक्चर फॉर्म हो रहे हैं, या फिर उन्हें स्किन से ब्लीडिंग हो रही है या फिर अल्सर फॉर्म हो रहा है, तो ऐसे लोग इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। Merc Sol मेडिसिन को आप 30 डोज में यूज़ कर सकते हैं। अगर आप इस मेडिसिन को 30 पोटेंसी में यूज़ करते हैं तो आपको फोर फोर ड्रॉप दिन में दो बार डायरेक्ट अपने टंग के ऊपर इस मेडिसिन को यूज़ करना होगा। सो फ्रेंड्स, ये था Merc Sol. मैंने आपको बताया कि आप क्लिनिकली कौन-कौन सी कंडीशन में इस मेडिसिन को यूज़ कर सकते हैं और कौन से डोज में आपको इस मेडिसिन को यूज़ करना चाहिए। तो अगर आप किसी भी कंडीशन के लिए मुझसे कंसल्ट करना चाहते हैं तो आप मुझे मेरे व्हाट्सअप नंबर पे मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई करूँगी। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो यूज़फुल और इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो आप प्लीज़ इसको लाइक कर दीजिए और साथ ही साथ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you.